Hi everyone, welcome to the class. So today we will discuss about like uh, about uh, this notification जो कि आपका Rajasthan SET Exam की नोटिफिकेशन uh, है वो आ चुकी है। गोविंद गुरु ट्राइबल यूनिवर्सिटी है जो कि है बांसवाड़ा राजस्थान में, और आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए फॉर्म्स आ चुके हैं और आप सभी अप्लाई कर सकते हैं। एंड जो भी रहेगा वो मैं आपको बताती रहती हूँ। यहाँ पे जो सब्जेक्ट्स हैं ना वो ये वाले सब्जेक्ट्स हैं सारे, chemical sciences, commerce, computers, earth science, economics, जो आपको यहाँ पर विजिबिलिटी दिख रही होगी सब्जेक्ट्स की with all the subject codes, तो यहाँ पे उनकी स्पेशलाइजेशन है। एंड ऑल्सो जो कि जिनके पास ज्योग्राफी की डिग्री है, मास्टर्स जिन्होंने ज्योग्राफी में किया है, वो पॉपुलेशन साइंसेस कोड नंबर ये वाला, this one is ये वाला ऑप्ट कर सकते हैं, पॉपुलेशन स्टडीज सॉरी ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पे नोटिफाई कर दिया गया है कि आप लोगों की जो नोटिफिकेशन है SET Exam के लिए वो आ चुकी है और ये कोई भी स्टूडेंट फिलअप कर सकता है, चाहे वो राजस्थान से हो या आउटसाइड राजस्थान से हो, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख लो एलिजिबिलिटी सेम ही है, 55% होने चाहिए आपके एग्ज़ाम में, लाइक मास्टर्स में आप लोग के एग्ज़ाम्स में होने चाहिए। और एस सी एस टी के लिए अगर हम देखें तो 50% यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। एंड uh, बाकी का तो कुछ है नहीं इसमें। अभी हम आगे वाले स्लाइड में चलते हैं। आगे वाली स्लाइड में यहाँ पे नोटिफाई किया गया है that is validity, ठीक है। वैलिडिटी uh, होगी यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ स्टेट लेवल की, जैसे कि आपको पता है ये uh, राजस्थान सेट का एग्ज़ाम है तो ये सिर्फ और सिर्फ स्टेट में ही एप्लीकेबल होगा। तो लेक्चरर, असिस्टेंट प्रोफेसर अगर आप इससे क्लियर कर लेते हो तो आपको राजस्थान की ही स्टेट में जॉब मिल जाएगी, ठीक है, एज एन असिस्टेंट प्रोफेसर। तो यहाँ पर आपके पास दो पार्ट्स हैं, जैसे सेम टू सेम वही नेट वाला सिलेबस है, तो इसलिए मैं ये कह रही हूँ आप लोग फिलअप कर लो, क्योंकि हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पर है, टू हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पे है, फिफ्टी क्वेश्चंस यहाँ पे आएंगे, हंड्रेड क्वेश्चंस यहाँ पे आएंगे, सेम टू सेम बिल्कुल नेट वाला ही सिलेबस है, ठीक है। टीचिंग, रिसर्च, ये सारा कुछ, रीजनिंग एबिलिटी, ये सब चीज़ें आएंगी, कॉम्प्रिहेंशन और ऑल, जो कि पूरा नेट का सिलेबस है। एंड यहाँ पे जो मेन डोमेन वाला नॉलेज है आपका सब्जेक्ट है, जैसे कि आप कोई भी मैनेजमेंट ले रहे हो या कॉमर्स ले रहे हो या अर्थ साइंस ले रहे हो, तो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड ही क्वेश्चंस आएंगे। लगातार तीन घंटे का पेपर होगा विदाउट एनी ब्रेक, जो कि इन्होंने यहाँ पे नोटिफाई कर दिया है। पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही होगा, ठीक है। मार्किंग स्कीम्स की बात करें तो एक क्वेश्चन पे दो नंबर मिलेंगे एंड कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, जस्ट लाइक नेट एग्जाम। तो यहाँ पर आपको आ, बताया गया ये सब चीज़ें। बाकी और देख लेते हैं आगे वाली पॉइंट पे और क्या है। एंड यहाँ पे आप देख रहे हो syllabus of the test notify कर दिया, वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। कोई भी अपर लिमिट नहीं है। एंड यहाँ पे जो एग्जामिनेशन फ़ीस है ये बताई गई है कि जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए फिफ्टीन हंड्रेड है, E W S, S C, S T and all उनके लिए है बारह सौ एंड uh, यहाँ पे साढ़े सात सौ है जो कि राजस्थान स्टेट के हैं, जो कि एस सी एस टी में है या फिर पी एच कैंडिडेट्स, ठीक है।
इस चीज़ को अगर हम देखें तो यहाँ पे जो आपका सबमिशन है, एप्लीकेशन फॉर्म का जो सबमिशन है ना, वो आपका यहाँ पे नोटिफाई कर दिया है कि जो एप्लीकेशन होगी वो आपकी सबमिट होगी कब से कब तक, बारह एक से, बारह तारीख से, that means आज से स्टार्ट हो चुकी है और बारह ग्यारह फरवरी तक है, फेब तक दिया हुआ है इन्होंने। और एग्जामिनेशन की डेट यहाँ पर मेंशन कर दी है, that is second, हाँ that is nineteenth, nineteenth of March, ठीक है, नाइनटीन्थ ऑफ मार्च को आपका एग्ज़ाम होगा। और ये बेसिकली जो एग्ज़ाम होगा ये ऑनलाइन एग्ज़ाम है, ठीक है। तो आप लोग, वैसे ऑफलाइन होता था हमेशा, बट ये ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा इस बार, और आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो अगर आप चाहो तो। So thank you so much everyone, यही मुझे आपको न्यूज़ देनी थी। और आपको पता है बहुत सारे सेट एग्ज़ाम्स आ रहे हैं इस साल, बहुत ज़्यादा सेट एग्ज़ाम्स होने वाले हैं। एमपी का भी आ चुका है, ठीक है, तो आप लोग वो भी फिलअप कर सकते हो। So thank you so much.